इंडिया अपने घर का शेर होता है, वो अभी अपने घर में ज़्यादा शेर ना बने, इस शेर को हम पिंजरे में कैद भी कर देंगे।
नहीं तो वो तो वहाँ पर भी जीते हैं कई अदर ममालिक में, अदर कंट्रीज में जब मैच होता है।
नहीं, अब अभी तो World Cup की बात हो रही है ना, मगर मगर इंडिया की पूरी हिस्ट्री देखें, वो अपने घर में ज़्यादा मैच जीते हुए हैं।
तो मैं भी World Cup की बात
आप
पक्का यकीन है इंडिया में मैच सेमीफाइनल हार जाएगा।
लोग तो कह रहे हैं World Cup जिस तरह से इंडिया साथ जीता है, अगले दो भी जीत जाएगा।
नहीं नहीं ये ये नहीं हो सकता मैडम, इंडिया सेमीफाइनल हार जाएगा।
क्यों हारेगा? कोई वजह है बताओ ना बाबा जी, कोई वजह भी बताओ ना।
देख लेना ये ये मुझे पता है ना, पाकिस्तान पहुंच जाएगा और वो हार जाएगा।
आप।
खास करके देखें जी, आज देखें हमारे मुसलमान ही काम आए ना, मोहम्मद शामी पाँच विकटें, मोहम्मद सिराज तीन विकटें। मोहम्मद सिराज को I love you, Mohammed Shami को I love you. और मैं मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शामी से भी यही उम्मीद रखूँगा पूरे World Cup में वो ऐसी ही परफॉर्मेंस करें कि जिसमें मुसलमानों का नाम रोशन हो और आप लोगों के घर बार सलामत रहें। क्योंकि पाकिस्तान इंडिया पाकिस्तान ना मैच खुद हार जाता है, वो किस वजह से? क्योंकि मोहम्मद शामी मोहम्मद सिराज उधर खेलते हैं, अगर ये मैच हार जाए ना तो उनके घर ना जला दें, इस वजह से हम थोड़ा लिहाज रखते हैं।
तो अफगानिस्तान से फिर हम क्यों हारे भाई?
अफगानिस्तान भी बेचारा गरीब मुल्क है ना, उसको भी तो सपोर्ट करनी है ना।
देखिए, भारत की तारीफ जितनी भी करें वो कम है, मगर श्रीलंका का क्या करें?
श्रीलंका को हमने मारा, बांग्लादेश को देखें हमने कैसा धोया है, इंशाल्लाह अब ये न्यूजीलैंड को भी हम ऐसा ही धोएंगे। अब हमने ये प्रेशर ख़त्म कर दिया, हम न्यूजीलैंड को भी हराएंगे, इंग्लैंड को भी अच्छे मार्जिन से हराएंगे। फिर उसके बाद सेमीफाइनल, फिर उसके फिर उसके बाद सेमीफाइनल होना है मुंबई में पाकिस्तान और इंडिया का, उसमें हम इंडिया को भी हराएंगे।
ऐसा क्या किया?
अब कि हमने पाकिस्तान इंडिया से सेमीफाइनल खेलना है और सेमीफाइनल में इंडिया को उनके घर में घुस के मारना है हमने।
अच्छा,
वो जो डायलॉग है ना इनका कि घुस के मारेंगे, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान घुस के मार।
दोस्तों, जब भारत ने श्रीलंका को जलील करके हराया है तब से पाकिस्तान अवाम चिंता में है और बहकी बहकी बातें कर रहे हैं। कोई कहता है मैच फिक्स लग रहा है तो कोई कहता है भारत सेमीफाइनल में हार जाएगी। यही नहीं, कोई तो ये भी बोल रहा है न्यूजीलैंड को हराकर हम भारत को भी हराएंगे। दोस्तों, अभी तक तो पर इनका प्रदर्शन जो रहा है वो तो दुनिया देख रही है और ये अल्लाह के भरोसे सेमीफाइनल में जाएंगे। सिर्फ सपने देखना बुरी बात नहीं है, आँख खुलने के बाद कुछ करना भी ज़रूरी है। भारत के खिलाड़ी सपने देखकर सातवां मैच नहीं जीते हैं, मेहनत करके जीते हैं। तो चलिए देखते हैं Pakistani media की ये वीडियो को।
खास करके देखें जी, आज देखें हमारे मुसलमान ही काम आए ना, मोहम्मद शामी पाँच विकटें, मोहम्मद सिराज तीन विकटें, और इंडियन टीम ने हमें ऐसा मजबूर कर दिया है, हम पाकिस्तान का मैच इतने शौक से नहीं देख रहे। यकीन करें कि पाकिस्तान के मैच हमने बिल्कुल नहीं देखे। लास्ट ये जो बांग्लादेश से जीता तो हमें कुछ थोड़ी होप हुई है कि शायद पाकिस्तान यानी कि कल न्यूजीलैंड मैच हार गया हुआ है, न्यूजीलैंड से हमारा चार को मैच है, उससे जीत के हम आए बाएं करके हम आ रहे हैं, मगर टीम होनी चाहिए इंडिया के जैसे, शेरों की तरह लड़ रही है इस वक्त।
आपकी फेवरेट टीम तो न्यूजीलैंड थी भाई।
मैं मैं आज ना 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 हम यू टर्न ले लेते हैं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, यू यू टर्न ले लेते हैं कि देखें जी, जो बहादुर हो तारीफ़ उसकी, जो अच्छा परफॉर्म करे तारीफ़ उसकी।
ना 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 ना
और उस दिन शायद मैंने आपको ये भी कहा था कि उस दिन का मैच इंडिया और न्यूजीलैंड का मैच ये साबित करेगा कि कब किसने जीतना है। उस दिन भी हालांकि मेरी फेवरेट टीम न्यूजीलैंड थी, मगर इंडिया जीत गई, इसलिए मैंने अपना फेवरेट थोड़ा चेंज कर दिया ना। अब नहीं यू टर्न स्पोर्ट्समैनशिप भी करें ना हम हम हाल ही हर चीज़ में वो वो ही ना ना करते रहें, क्योंकि इंडिया टीम मैं फिर बार बार कह रहा हूँ, इन्होंने अपनी फ़ैन फॉलोइंग पूरी दुनिया में बढ़ा ली है। कैसे बढ़ा ली है? अपनी परफॉर्मेंस के तौर पे बढ़ाई है।
अब तो पाकिस्तान में भी।
ना हाँ वही तो मैं कह रहा हूँ, पाकिस्तान मैं मैं इस चीज़ पे मैं एज ए स्पोर्ट्समैनशिप फिर मैं कह रहा हूँ, मैं इंडिया को नहीं कह रहा हूँ, मैं तो आ, ये जी आज ये देखें ज़रा, ये इंडियन टीम को I love you, मेरी तरफ से इंडियन टीम को I love you, Mohammad Siraj को I love you, Mohammed Shami को I love you. और मैं मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शामी से भी यही उम्मीद रखूँगा पूरे World Cup में वो ऐसी ही परफॉर्मेंस करें कि जिसमें मुसलमानों का नाम रोशन हो और आप लोगों के घर बार सलामत रहें। क्योंकि आज आज एक बात और करूंगा आपको कि एक बात सिर्फ थोड़ी सी मुखालफत भी कर देना, पाकिस्तान इंडिया पाकिस्तान ना मैच खुद हार जाता है, वो किस वजह से? क्योंकि मोहम्मद शामी मोहम्मद सिराज उधर खेलते हैं, अगर ये मैच हार जाए ना तो उनके घर ना जला दें, इस वजह से हम थोड़ा लिहाज रखते हैं।
तो अफगानिस्तान से फिर हम क्यों हारे भाई?
अफगानिस्तान भी बेचारा गरीब मुल्क है ना, उसको भी तो सपोर्ट करनी है ना, तो सबको सपोर्ट करते रहें।
ऑस्ट्रेलिया से, ऑस्ट्रेलिया को भी हमने सपोर्ट करना था,
ऑस्ट्रेलिया बेचारा इतनी दूर से गोरे खेलने के लिए आए हैं, वो ये ना कहते हैं कि रहम खा लिया ना कि ये ना कहेंगे पाकिस्तान ने हमें इतना मारा इतना मारा, इसलिए हम थोड़ा सा ना कर लेते हैं।
रहम खा लिया हमने।
देखें जी अब एशिया में हमने अफ़गानिस्तान को, हमारा हमसाया हमारा मुसलमान मुल्क है, हालांकि हमने इसलिए वो कर दिया। श्रीलंका को हमने मारा, बांग्लादेश को देखें हमने कैसा धोया है, इंशाल्लाह अब ये न्यूजीलैंड को भी हम ऐसा ही धोएंगे। अगर जो क्रिकेट को जानता होगा ना, उसकी पहली ये करके ये बोल गई उसकी, जो उसने एल हाँ जी ये करके ये बोल गई, और पहले ओवर मैच तो पहले ओवर में ही बन गया था ना, जब मोहम्मद सिराज ने ये विकटें ले ली उसके बाद मैच उसको उनकी तरफ आने देना।
सात रन पे चार आउट थे, और क्या चाहिए?
और सात रन पे जो चार आउट उसमें से तीन मोहम्मद सिराज के थे, फिर उसके बाद मोहम्मद कम बैक किया। आज मोहम्मद सिराज और मोहम्मद शामी को देख के ऐसे लगा था जैसे किसी वक्त में वकार यूनुस और वसीम अकरम देख खेल रहे होते थे। हमें वकार और वसीम की जोड़ी याद आई, इन दोनों में हमें वकार और वसीम अकरम की जोड़ी आई, या जैसे किसी वक्त वक्तों में इनका वो मुझे नाम नहीं आ रहा, एक तो प्रसाद होते, हाँ प्रसाद और श्रीनाथ, किसी वक्त में ये दो बॉलर ऐसे आते होते थे, हमारा पाकिस्तान इंडिया से भी मैच हो रहा था, हम कहते हैं यार ये प्रसाद और श्रीनाथ के ओवर निकाल लो फिर बाकी को हम कुट लेंगे। तो आज हाँ जी कुट लेंगे, आज वही हिसाब हुआ था कि
कितनी दफा कुटा है आपने इंडिया को बताएं?
नहीं बहुत दफ़ा कुटा हुआ आप नहीं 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 उस नहीं उसके अलावा भी नहीं नहीं World Cup नहीं, आप हिस्ट्री में मैच अभी भी देख लें, ओडीआई में पाकिस्तान ऊपर है उनसे।
1992 के अलावा
आप टोटल मैचेस देखेंगे ना, पाकिस्तान अभी भी पंद्रह बीस मैच ना ऊपर है उनसे। पहले काफ़ी फ़र्क था सौ डेढ़ सौ का, इंडिया ने काफ़ी फ़र्क वो कम कर दिया, अभी भी हम पंद्रह बीस मैच उनसे ऊपर हैं। आप टेंशन ना लें।
मुझे एक बात बताइएगा, अच्छा ठीक है, अच्छा मुझे एक बात बताइएगा, आज की परफॉर्मेंस और इससे पहले Bharat back to back matches जीत रहा है, क्या कहते हैं आपके अब World Cup की ट्रॉफी भारत के घर में आना क्या वाकई?
नहीं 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 नहीं, ये तो मैंने पहले बता दिया था उस दिन का कि इंडिया और न्यूजीलैंड का मैच साबित करेगा कि कप कौन उठाएगा। उस दिन कौन जीता? इंडिया जीत गया है। मगर मुझे उम्मीद है अगर Pakistan semi final में पहुंच गया ना, हम मारेंगे आपको, हमसे बच के रहना। आपने ये जो सारा काम किया था ना इंडिया ने, मैं बताता हूँ आपको, इंडियन क्रिकेट बोर्ड बड़ा तेज़ है, बहुत सियाना, उनकी हुकूमत भी बहुत सियानी है। उन्होंने, मैंने आपको पहले भी कहा, इन्होंने फ़ैन फॉलोइंग हमें नहीं दी, पाकिस्तान को अकेला ग्राउंड में छोड़ देते हैं, कोई फ़ैन फॉलोइंग नहीं, किसी को वीज़े नहीं दिए, जिसकी वजह से उन पर प्रेशर आ रहा था। अब हमने ये देखें, थोड़ा इधर होना ज़रा आप, हमने ये प्रेशर तोड़ दिया है।
अब हमने ये प्रेशर ख़त्म कर दिया, हम न्यूजीलैंड को भी हराएंगे, इंग्लैंड को भी अच्छे मार्जिन से हराएंगे। फिर उसके बाद सेमीफाइनल, फिर उसके फिर उसके बाद सेमीफाइनल होना है मुंबई में पाकिस्तान और इंडिया का, उसमें हम इंडिया को भी हराएंगे।
ऐसा क्या किया? अच्छा, वाकई ये सिर्फ जज्बा है या करेंगे भी हम?
नहीं नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह जज्बा ही नहीं, करेंगे भी हम।
अच्छा,
हम अब अब एक और बात बताता हूँ, हम इंडियन टीम को अब फॉलो कर लेते हैं। इंडियन टीम जैसे उन्होंने बातों से नहीं, अपनी स्पोर्ट्समैनशिप से, क्रिकेट से अपने आप को मनवाया है।
ये ठीक,
हमारी टीम भी हमारे जज्बात को, यार पाकिस्तानी अगर देख रहे हो तो हमारे जज्बात को ठेस ना पहुँचाना। अब खेल के दिखाना है, नहीं नहीं खेलना, दम ले, दम से खेलना अब कि हमने पाकिस्तान इंडिया से सेमीफाइनल खेलना है और सेमीफाइनल में इंडिया को उनके घर में घुस के मारना है हमने।
बस सुन लो हमारी। हाँ अच्छा,
वो जो डायलॉग है ना इनका कि घुस के मारेंगे, इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान घुस के मारेगा, घुस के ठोक के आएंगे।
उसके ठोक के आएंगे, ये है।
वैसे भी यार इंडिया के अब, अब थोड़ा इंडिया के खिलाफ ही बोल रहे हैं ना, जो उनकी तारीफ थी वो कर ली है हमने।
अच्छा,
इंडिया अपने घर का शेर होता है, वो अभी अपने घर में ज़्यादा शेर ना बने, इस शेर को हम पिंजरे में कैद भी कर देंगे।
नहीं तो वो तो वहां पर भी जीते हैं कई अदर ममालिक में, अदर कंट्रीज में जब मैच होता है।
नहीं अब अभी तो World Cup की बात हो रही है ना, मगर मगर इंडिया की पूरी हिस्ट्री देखें, वो अपने घर में ज़्यादा मैच जीते हुए हैं।
तो मैं भी World Cup की बात कर
आप क्रिकेट अगर आप जानती हैं तो आप प्रोग्राम कर रही हैं, उनके उनके नहीं, वो उनको फ़ैन फॉलोइंग अच्छी मिल जाती है ना।
नहीं तो उनके उसके उनके प्लेयर्स में कोई दम नहीं है क्या? नहीं मतलब क्या?
दरअसल देखें ना, वो आईपीएल वहाँ पर खेलते हैं, लीग वहाँ पर खेलते हैं, सारा कुछ एक ट्रेनिंग उनकी बहुत अपने मुल्क में ना वो ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड जाके वो पिट के भी आते होते हैं, ऐसी बात ना।